हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel science classes by Ajay sir में। स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Class 11th के एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को, जिसका नाम है parallelogram law of vector addition. इसके पहले हम लोगों ने ऐसे कई सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस कर रखा है, तो यदि आप लोगों ने उन वीडियोस को नहीं देखा तो अपने चैनल में पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहां पर आप लोगों को सारे वीडियोस देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो क्या अभी हमने बताया आप लोगों को, parallelogram law of vector addition. तो पहले बच्चों इसका हम लोग पढ़ेंगे स्टेटमेंट। स्टेटमेंट में क्या बोला गया है उसको समझेंगे और साथ ही साथ इसकी प्रूविंग भी यहाँ पर हम लोग देखने वाले हैं। बिल्कुल सही सुना आप लोगों ने, इसकी प्रूविंग भी देखेंगे कि इसको हम लोग कैसे प्रूव करेंगे। मतलब जो यदि आप लोगों ने फर्स्ट टाइम पढ़ रखा होगा या आपके स्कूल में बताया गया है तो r equal square root A square plus B square plus two A B cos theta कैसे आता है, तो उसकी प्रूविंग भी हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है ना। जिसके हेल्प से हम लोग क्या निकालते हैं, रिजल्टेंट निकालते हैं, मतलब टोटल निकालते हैं, या कह सकते हो जो इफेक्टिव वैल्यू होती है वो निकालते हैं, है ना। तो स्टेटमेंट को रीड करते हैं, फिर ये आगे चीज़ों को डिस्कस करेंगे। तो स्टेटमेंट बच्चों क्या बोला गया है, तो बच्चों बोला गया है if two vectors can be represented both in magnitude and direction by the two adjacent sides of a parallelogram drawn from a common point, then their resultant is completely represented both in magnitude and direction by the diagonals of the parallelogram passing through that point. अब एक एक लाइन को बच्चों समझने का प्रयास करिए, क्या बोला गया है यहाँ पर। कह रहे हैं कोई भी दो वेक्टर जो मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहे हो, तो एक हमारे पास वेक्टर ए है, दूसरा वेक्टर हमारे पास बी है, ये दोनों मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है ना। तो इनको आपको अरेंज कर देना है टू एडजेसेंट साइड्स में, ठीक है। इनको दोनों का अरेंज कर देना है टू एडजेसेंट साइड्स में, और किसकी, पैरेललोग्राम की। क्लियर ना। और गौर करिएगा, कॉमन पॉइंट से होना चाहिए। कॉमन पॉइंट का मतलब होता है एक ही पॉइंट से दोनों वेक्टर्स ऐड होने चाहिए या जुड़े होने चाहिए। तो एक वेक्टर आपके पास ये दिख रहा है बच्चों और दूसरा वेक्टर आपको ये दिख रहा है, क्लियर ना। इसके बाद इसको आप थोड़ा सा कि जैसे पैरेललोग्राम होता है ना, इसको फुली बना दीजिए, तो आप ये बना दोगे, फिर इसके बाद ये लाइन ड्रॉ कर दोगे, इतना क्लियर ना। तो इन दोनों का जो रिजल्टेंट होता है, है ना, वो कौन रिप्रेजेंट करेगा, वो बच्चों रिप्रेजेंट करेगा इसका डायगोनल। जो पैरेललोग्राम का डायगोनल होगा यही इसके, यही इसके रिजल्टेंट को रिप्रेजेंट करेगा। लेकिन गौर करेंगे बच्चों यहाँ पर थ्रू दैट पॉइंट, इस पॉइंट से जो डायगोनल ड्रॉ किया गया है, इस वाले से नहीं, जिस कॉमन पॉइंट से दोनों वेक्टर्स ऐड हुए हैं, जुड़े हुए हैं जिस पॉइंट से, उसी पॉइंट से जो डायगोनल डाला जाएगा, है ना, ये जुड़े हुए हैं ना दोनों, तो ये जो डायगोनल होगा ये किसको रिप्रेजेंट करेगा बच्चों, यही रिप्रेजेंट करेगा रिजल्टेंट को। बस इसी बात को बोला गया है। वैसे इसकी प्रूविंग में हमें फॉर्मूला कौन सा मिलेगा, तो ये अभी आपके सामने लिख देते हैं, फिर इसके हम लोग प्रूविंग भी करेंगे। आर होता है बच्चों रिजल्टेंट, तो बच्चों जब हम लोग इसकी प्रूविंग करेंगे तो हमें ये देखने को मिलेगा A square plus B square और two A B cos theta. ठीक है बच्चों, ये हमें देखने को यहाँ पर मिलेगा। अब इसी के हमें प्रूविंग करनी है, तो चलिए बच्चों इसकी करते हैं लोग प्रूविंग कि प्रूविंग व्यवस्था क्या है। तो अगले पेज में कैसे आए, ऐसे आ जाएंगे ये, इसकी करते हैं हम लोग प्रूविंग कि कैसे प्रूव होगा। ये बहुत आसान है बच्चों, एग्जाम में पूछा बहुत जाता है, जिसके लिए आप लोगों को पहले से ही चीज़ें तैयार करनी होंगी। ठीक है ना, डायग्राम में कुछ चीज़ें आपको नहीं दिखेंगी तो उसको भी आपको समझा देते हैं। तो इसके लिए ले लेते हैं रेड। ठीक है, वेक्टर ए आपको बच्चों दिख रहा होगा, वेक्टर बी यहाँ पर दिख रहा है, इसकी नेमिंग जो है वो, वो है ओ पी एस और क्यू, ये इसका हो जाएगा रिजल्टेंट। बाकी वेक्टर ए और वेक्टर बी के बीच में जो एंगल बच्चों बनेगा वो थीटा है, और वेक्टर ए के साथ जो डायगोनल एंगल बना रहा है उसको हमने कंसीडर कर रखा है बीटा। हमें प्रूव करना है, तो प्रूविंग के लिए ज़रूरी है कि ओपी लाइन को थोड़ा सा प्रोड्यूस करोगे, तो हमने ओपी को पीएन तक प्रोड्यूस कर दिया, क्लियर ना। इसके बाद हमने S N perpendicular line draw कर दी है पीएन पर, तो यहाँ पर एंगल जो बनेगा बच्चों वो कौन सा बनेगा, 90 डिग्री। तो आपको ये दिखेगा यहाँ पर एक राइट एंगल ट्रायंगल, क्लियर ना। तो ये आपको अलग से ड्रॉ करना ही पड़ेगा। इतनी बात क्लियर हो गई ना, ठीक है भाई। और जितना भी आप लोगों ने एक्स्ट्रा ड्रॉ किया है उसी पर पहले आप लोग काम करोगे। देखिए प्रूविंग करने के लिए स्टेप को दिमाग पर रखना ज़रूरी होता है, है ना। बिना स्टेप को दिमाग पर रखे हुए आप सोच लो कि derivation कर लो तो ये नामुमकिन है, ठीक है ना। तो स्टेप को ज़रूर फोकस करें। हाँ, तरीका आपको बहुत आसान बताया जाएगा जिससे आपको कोई दिक्कत ना हो। तो जितना भी आप लोगों ने एक्स्ट्रा वर्क किया है वहाँ पर हम पूरा काम करेंगे। तो आपको बच्चों दिख रहा होगा यहाँ पर राइट एंगल ट्रायंगल कौन सा, एस एन पी। तो यहाँ पर लिखेंगे इन राइट एंगल ट्रायंगल, हम सीधा से ट्रायंगल बना दे रहे हैं, आप लोग समझ लीजिएगा। एस पी, एस पी ना करिए इसको, थोड़ा सा इसको करिए एस एन पी। अब कुछ बच्चे सोचेंगे सर हम ऐसा ना करें कि पी एन एस कर दें, कोई दिक्कत नहीं बच्चों, कोई भी दिक्कत नहीं है।
यहां पर आपको पहले लगा देना है साइन थीटा। क्यों लगा रहे हैं आपको समझ में आएगा। साइन थीटा इक्वल क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। आप लोगों ने हाई स्कूल में पढ़ रखा है ना, हाँ बिल्कुल। साइन थीटा परपेंडिकुलर यहां पर बच्चों कौन सी लाइन है, एस एन है। हाइपोटेनस कौन सी लाइन है, एस पी है। साइन थीटा यहां पर बच्चों आ जाएगा। एस एन कितना है पता नहीं, एस एन तो निकालना ही पड़ेगा हमको। एस पी कितना है, तो वेक्टर बी का हम लोग मैग्नीट्यूड रखेंगे तो हो जाएगा बी, तो एस एन इक्वल आ जाएगा बच्चों बी साइन थीटा, है ना, क्या आ जाएगा बी साइन थीटा। तो एस एन की वैल्यू तो निकल आई। सेम इसी तरह बच्चों हम लोग अब की बार लगा देंगे कॉस थीटा। क्या लगा देंगे अब की बार, कॉस थीटा लगा देंगे। जैसे आप कॉस थीटा लगाओगे तो कॉस थीटा इक्वल क्या होता है, हम्म, याद है कि नहीं याद है, बेस अपॉन हाइपोटेनस। याद करो भाई, हाई स्कूल में आप लोग पढ़ के आए हो। तो कॉस थीटा जैसे यहां पर लगाओगे तो बेस यहां पर क्या है, पी एन है, और जो हाइपोटेनस है वो बी है। तो जैसे पी एन की वैल्यू बच्चों निकालोगे तो क्या निकल आएगा, बी कॉस थीटा। इतना आपको निकाल के पहले ही दिखा देना है टीचर को कि हाँ हमने यहाँ पर ऐसा काम किया। तो फाइनली बच्चों लोगों ने देख लिया कि जो पी एन है वो कितना है, B cos theta, B cos theta, और जो हमारे पास एस एन है वो बी साइन थीटा है, बी साइन थीटा। बताइए कि इतनी बात क्लियर ना, इतनी बात क्लियर है तो हम लोग ऐसा करते हैं, रुकिए थोड़ा सा, हम्म हम्म चलिए भाई, तो हमको वैल्यू तो पता चल गई कि वैल्यू यहाँ पर कौन कौन सी निकाली हम लोगों ने, पी एन की जो निकल के आई है बी कॉस थीटा, है ना, और यहाँ निकल के आई है बच्चों बी साइन थीटा, ठीक है ना। आप लोग समझदार हो, हमने निकाल कर दिखा दिया तो आप पहचान भी जाओगे कि हाँ वैल्यू कैसे निकाली गई है। इसके बाद बच्चों आप लोगों को एक राइट एंगल ट्रायंगल और दिखेगा, कौन सा है वैसे, तो आपको दिखेगा in right angle triangle O N S. दिखा बच्चों आप लोगों को ओ एन और एस। इसमें लगा देंगे बच्चों पाइथागोरस थ्योरम। तो using, by using Pythagoras theorem, Goras theorem, By using Pythagoras theorem. क्या होता है बच्चों? ये बच्चों होता है hypotenuse square equal perpendicular square और प्लस बेस स्क्वायर। याद है कि नहीं याद है? ये फॉर्मूला आप लोगों ने पढ़ा होगा। हाइपोटेनस बच्चों कौन सी लाइन है? ओ एस यहाँ पर हाइपोटेनस है, तो यहाँ लिख देंगे O S square equal perpendicular क्या है? एस एन, तो हो जाएगा एस एन का स्क्वायर। बेस कितना है बच्चों? बेस पूरा हो जाएगा ओ एन, तो जो हो जाएगा O N square. O S तो ये बच्चों आर है, एस एन कितना है तो अभी आपके सामने हमने निकाला था बी साइन थीटा, इधर हो जाएगा square plus O N. O N बच्चों किससे मिलकर बना हुआ है? O P plus P N से, है कि नहीं? हमने बताया कि ओ एन को आप लिख सकते हो A plus B cos theta का होल स्क्वायर हो जाएगा ना बच्चों। हम्म, गौर करेंगे आप लोग, है ना। इसका हम लोग रखेंगे वेक्टर क्यों नहीं लगा रहे हैं, क्योंकि इसका यहाँ पर रख रहे हैं मैग्नीट्यूड, है ना, डायरेक्शन से यहाँ पर कोई मतलब भी नहीं है। तो आर इक्वल बच्चों हो जाएगा B square sine square theta plus A plus B को होल स्क्वायर का फॉर्मूला लर्न लर्न कि नहीं लर्न भाई आप लोगों को लर्न होना चाहिए। कॉस स्क्वायर थीटा, क्योंकि आप छोटे क्लास में अब नहीं हो, ए बी कॉस थीटा, ठीक है। आर स्क्वायर इक्वल, अब बच्चों यहाँ पर देखिए B square sine square theta और B square cos square theta, इनको दोनों को पास पे रख लीजिए और ए स्क्वायर को आगे लिख लीजिए। इन दोनों से बी स्क्वायर कॉमन ले लीजिए। जैसे बी स्क्वायर कॉमन होगा तो ये sine square theta plus cos square theta plus हो जाएगा टू ए बी, है ना। थोड़ा आगे पीछे लिखा गया, बाकी बहुत बड़ा काम नहीं इसमें, है ना। ऐसा क्यों किया गया अभी आपको रीजन समझ में आ जाएगा। ए स्क्वायर कोई दिक्कत नहीं है, प्लस बी स्क्वायर कोई दिक्कत नहीं है। आपको बच्चों पता होना चाहिए कि sine square theta plus cos square theta बराबर होता है वन, तो यहाँ पर वन और ये हो जाएगा two A B cos theta, clear ना। तो आर स्क्वायर इक्वल हो जाएगा बच्चों A square plus B square plus two A B cos theta, clear ना। चलिए भाई देखिए, जैसे आप लोग यहां से आर निकालोगे तो आर इक्वल हो जाएगा स्क्वायर रूट, स्क्वायर किस में जाएगा, स्क्वायर रूट में हो जाएगा A square plus B square plus two A B cos theta. तो बच्चों इस फॉर्मूले से आप लोग निकाल सकते हो इसके रिजल्टेंट को, है ना। इससे रिजल्टेंट का क्या निकलेगा, मैग्नीट्यूड, है ना। क्या निकल सकता है बच्चों, मैग्नीट्यूड। ए पहले वेक्टर के मैग्नीट्यूड, बी दूसरे वेक्टर के मैग्नीट्यूड, बाकी आर जो है वो दोनों का टोटल है, मतलब रिजल्टेंट दोनों का है। तो ये प्रूविंग तो हो गई। इसके हेल्प से हम लोग क्या निकालेंगे, इसके मैग्नीट्यूड को। लेकिन यदि आपसे कह दे कि बच्चों ऐसा भी करिए, इसकी डायरेक्शन भी पता करनी हो तो क्या करोगे, तो डायरेक्शन के लिए भी व्यवस्था है, है ना, डायरेक्शन की भी व्यवस्था है। और डायरेक्शन की व्यवस्था की, डायरेक्शन की व्यवस्था हम लोग कैसे करेंगे, चलिए भाई इसको भी हम लोग गौर करते हैं, क्या है इसकी डायरेक्शन। नेक्स्ट पेज में आना पड़ेगा हमको, तो ये आ चुके हैं बच्चों। अब डायरेक्शन को फाइंड आउट करते हैं। डायरेक्शन फाइंड आउट करने के लिए आप लोगों को एक ट्रायंगल दिख रहा होगा, इसका नाम फिर से हम लिखेंगे यहाँ पे, इन ट्रायंगल या right angle triangle O N S, इस पर आपको लगा देना है टेन बीटा, है ना। क्या लगा देना बच्चों, टेन बीटा। ये बीटा है ना, क्योंकि बेस से हमें इसके डायरेक्शन को पता करना है कितनी डिग्री घूम रहा है, 30, 20, कितना, 30, 40, 45, 75, कितने डिग्री ये रोटेट करेगा, उसके हिसाब से व्यवस्था है ये। तो टेन बीटा हो गया, तो टेन बीटा इक्वल क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर पी हो जाएगा, बेस यहाँ पर बी हो जाएगा। तो टेन बीटा परपेंडिकुलर कौन सी लाइन है यहाँ पे, एस एन, बेस यहाँ पर कितना है, तो बेस बच्चों यहाँ पर है ओ एन। तो टेन बीटा एस एन की वैल्यू याद है कि नहीं याद है, हमें शायद निकाला था P sine theta, sorry B sine theta है ना, B sine theta, B sine theta, तो बी साइन थीटा हो गया। ओ एन जो होगा वो ए और बी कॉस थीटा, यहाँ पे क्या आया था, बी आया था ना, बी कॉस थीटा, याद करो, है ना, याद करो वो दिन, तो हो जाएगा बी कॉस थीटा, ठीक है। जैसे यहाँ से आप लोग बीटा निकालोगे तो उधर हो जाएगा tan inverse B sine theta, B sine theta upon A plus B cos theta. इस प्रकार बच्चों हम लोग इसकी डायरेक्शन को भी पता कर सकते हैं, है ना। यदि आपको ए और बी पता है, थीटा पता है, तो आप लोग एंगल भी निकाल सकते हो कितने डिग्री एंगल पर ये रोटेट करेगा। तो आगे ना बच्चों बात समझ में। तो बच्चों आज की वीडियो में हम लोग इतना रखेंगे, बाकी मिलते हैं किसी इंपॉर्टेंट नेक्स्ट टॉपिक में। और बच्चों यदि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल पर अपना है चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपको किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक में।